अरे आपके साथ काम करके बहुत अच्छा लगा ये तो काम इतना अच्छा था और उपर से आपके और आपके असिस्टेंट अशोक का कस्टमेर कर पती व्योहार बहुत ही बढ़िया था बहुत बहुत धन्यवाद सर आप हमारे काम से संतुष्ट है बस हमें और के जाए सर थांकि राजु भाई धन्यवाद से लते नमस्कार जी नमस्कार अशोक काम तो सभी करते हैं लेकिन अगर थोड़ा और कौशल स्कील या अच्छो गुनों को हम अपना ले तो हमारे कस्टम को अंग्रेजी में सॉफ्ट स्किल्ज भी कहते हैं हमारे देनन दिन कामकाज में अगर हम इसे अपना ले तो हमारे कस्टमर और हमारे साथ काम करने वाले लोगों को भी इसका फाइधा हो सकता है यह लोग गुरु चाहे अरे बैठो अशोक सबसे पहले बात होती है परस्नल सॉफ्ट स्किल्स के बारे में और भी कुछ बताईए ना यह सॉरक्षा के साथ-साथ हमें अपने साफ सफ़ाई पर भी ध्यान देनना चाहिए जैसे के काम पे जाते वक हम पूरी तैयारी के साथ जाए और हाँ वक्ती पाबंदी भी बहुत जरूरी है जैसे काम पे जाने के लिए वक्त पर जाना जरूरी है अगर आपने किसी कस्टरमर को काम खतम करने की डेट दी है तो उस डेट के पहले उनका काम खतम होना चाहिए इस काम में और एक बात जरूरी है आपकी समाशन कला या तो फिर कम्यूनिकेशन स्किल कम, कमू, कैसे स्किल्स भहिया अरे, कम्यूनिकेशन स्किल इसका मतलत तुमारे सुपिरियर से, तुमारे कस्टमर से तुमारे जुनियर से तुम्हारे साथ काम करने वाले लोगों से जिस सरसे बात करते हो उस बात करने का सही तरीका उसे communication skill कहते है पर उसमें कानसी बड़ी बात है? बाते तो मैं भी करता हूँ वह ऐसी बाते नहीं काम के बारे में तुम तुमारे साथ काम करने वाले से बाते करते हो या पुझना चाते हो या तुम्हारे कस्टरमर के साथ काम के बारे में जो चर्चा होती है उसे कम्यूनिकिशन स्किल यानि के संभाशन कला कहते है कस्टरमर से नमरता से शांत सुर में बात करना भी अत्यनत प्रभावी होता है इससे उनके मन में तुम्हारे प्रती विश्वास पैदा होता है समझ मैं है आप समझा राजू भी है मैं और अच्छी बात चित करने के तरीके की और एक खासियत होती है इससे आपके टीम में आपसी स्वयोग बढ़ने में काफी मदद मिलती है सही का भी है आपने मैं आपसे उन्ड और तजूर्बवे में इतना चोटा हूँ फिर भी आप मुझे इतनी आदर और नम्रता से बात करते है मुझे बहुत अच्छा लगता भी है तुम भी अपने जुनियर के साथ इसी तरह का बरताओ रखना यदि तुमारे साथ किसी की अनमन हो भी गई तो शान्त मन्द से एक दूसरी की सारी बाते सुनना और उस समस्य का हन निकलना ना कि वादिवाद से और जगडे से समझ क्या राजबिया लेकिन इन सब के साथ परफेक्ट काम करना भी तो एक स्किल है 100% देखो अच्छा काम ही तुम्हें अच्छा काम दिलाएगा काम शुरू होने के पहले काम करते वक्त या काम होने के बाद भी तुम तुमारे कस्टमर के साथ अच्छा वैवार करना उनके घर पे औपिस में जहां पर भी तुम काम कर रहे हो उनके कोई भी चीज को लुकसार नहीं पहुचाना आखिर काम की कॉलिटी और कस्टमर सर्विस ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टन है यानि सबसे ज़्यादा ज़रूरी है उसमें कोई समझोता नहीं भई आपके इनी गुनों के कारण तो हमारे पास इतने लोग आते हैं काम कराने पैसों का व्यवार ठीक तरीके से संबालना जो भी काम तुम पर सौपा जाए वो ठीक तरीके से करना कस्टमर की रिकॉर्मेंट को समझना, सुनना हमेशा A1 कॉलिटी देने की कोशिश करना तुम ही ने अपना लो फिर अपना काम दीन दुगना, राज चाउगना होते देखो और याद रहे, कभी भी कस्टमर के घर पे काम के दोरान उनके कोई भी चीज को इस्तमाल नहीं करना जैसे के फ्रीज से पानी का बॉटन निकलना सोफिय पे बैटना, उनके घर पे खाना और धुम्रपन ना करना क्यूट, ठीक कहा न मैंने सोला आने सच भहिया तो इस बात पे और एक चाय हो जाए बिलकुल भहिया